आज श्रेष्ठ अभिनय के लिए पुरस्कार प्राप्त करने वाली पल्लवी जोशी, आलिया भट्ट, कृति सेनन जैसी अभिनेत्रियों ने भी सशक्त महिला चरित्र की भूमिकाएं निभाई है। मुझे खुशी है कि महिला फिल्म निर्देशक Srishti Lakhera ने ek tha gaon नामक अपनी पुरस्कृत फिल्म में एक अस्सी साल की वृद्ध महिला की संघर्ष करने की क्षमता का चित्रण किया है।
आज उत्तराखंड फिर गर्व महसूस कर रहा है। कल यानी मंगलवार सत्रह अक्टूबर को उनसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार बांटे गए, जिसमें टिहरी के कीर्तिनगर की रहने वाली Srishti Lakhera की फिल्म ek tha gaon को बेस्ट नॉन फीचर फिल्म का अवार्ड दिया गया। गढ़वाली और हिंदी में बनी इस फिल्म में घोस्ट विलेज यानी पलायन से खाली होते गांव की कहानी दिखाई गई है। पहाड़ के लिए अभिशाप बन चुके पलायन की कहानी जब लोगों के पास पहुंची तो दर्शकों ने इसे खूब सराहा भी। करीब एक घंटे की इस फिल्म में सृष्टि ने अपने दो अहम पात्रों अस्सी साल की लीला देवी और उन्नीस वर्ष के गोलू के जरिए दिखाया कि पलायन से खाली हुए पहाड़ और वहां बचे खुचे लोग कितने त्रस्त हो चुके हैं। पलायन की थीम पर बनी और बेस्ट नॉन फीचर फिल्म का अवार्ड पाने वाली ek tha gaon film का प्रोडक्शन और निर्देशन पहाड़ की बेटी Srishti Lakhera ने किया था। मंगलवार को उन्हें राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा पुरस्कार से नवाजा गया।
आज श्रेष्ठ अभिनय के लिए पुरस्कार प्राप्त करने वाली पल्लवी जोशी, आलिया भट्ट, कृति सेनन जैसी अभिनेत्रियों ने भी सशक्त महिला चरित्र की भूमिकाएं निभाई है। मुझे खुशी है कि महिला फिल्म निर्देशक Srishti Lakhera ने ek tha gaon नामक अपनी पुरस्कृत फिल्म में एक अस्सी साल की वृद्ध महिला की संघर्ष करने की क्षमता का चित्रण किया है। महिला चरित्र को सहानुभूतिपूर्ण और कलात्मक चित्रण से समाज में महिलाओं के प्रति संवेदनशीलता और सम्मान भी वृद्धि होती है।
वहीं ek tha gaon film को पुरस्कार देने के बाद राष्ट्रपति ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, मुझे खुशी है कि महिला फिल्म निर्देशक Srishti Lakhera ने ek tha gaon नामक अपनी पुरस्कृत फिल्म में एक अस्सी साल की वृद्ध महिला की संघर्ष की कहानी क्षमता का चित्रण किया। महिला चरित्रों के सहानुभूतिपूर्ण और कलात्मक चित्रण से समाज में महिलाओं के प्रति संवेदनशीलता और सम्मान में वृद्धि होगी। वहीं दूसरी तरफ अगर सृष्टि की बात करें तो पिछले तेरह वर्षों से फिल्म निर्देशन और प्रोडक्शन का काम कर रही हैं। उनका परिवार फिलहाल ऋषिकेश में रहता है। ब्यूरो रिपोर्ट, Uttarakhand Tak.